कहते हैं सब खेल कुर्सी का है अगर कुर्सी है तो सब है अगर कुर्सी नहीं तो कुछ नहीं यकीन ना आए तो एक बार फिर से इस तस्वीर को ही देख लीजे आरोप है कि हाँ कुर्सी पर बैठने को लेकर ऐसा बबाल मचा कि बीजेपी नेता आपस में ही नोक्छों करने लगे वो भी एक दो लोगों के सामने नहीं सैकडों लोगों के सामने तो हुआ ये समल में विश्वकर्मा जैनती और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के जुन दिन पर बीजेपी जिला प्रभारी और जिला उपाध्यक्ष के बीच तीखी बहस हो गई श्रमिको वाली लाइन में एक बुज़ुर्ग को कुर्सी पर बिठाने को लेकर पूरा मामला शुरू हुआ प्रधान मंत्री के वर्च्वल कारिक्रम में आगे की लाइन में श्रमिको को बैठना था उसी लाइन में एक बुजर्ग को कुर्सी पर बिठा दिया गया कुर्सी पर बैठने को लेकर बीजेपी के जिला प्रवारी, राजा वर्मा और जिला उपाध्यक्ष सतीश अरोडा के बीच विवाद हो गया मानम मोदी जी के दिन दिन के उप्रवाध्यक्ष में हमने हमन किया था, उसके बाद का वर्च्वल समयलन को सुना था तो अगली लेंड सिर्मिकों के लिए छोड़नी थी तो उस बात खुले के थोड़ा सा आपस में हो गया था लेकिन सब एक परिवार है, कोई ऐसी बात नहीं, ना आपस में कोई जा रखते हो ही, और दोनों लोग बाद में आपस में मिलके भी गया है, कहीं कोई ऐसी बात नहीं वहीं इस मामले पर जिला ध्यक्ष ने बयान जारी करते हुए कहा, कोई विवाद या गाली गलोच नहीं हुई है, कारिकरम के बाद सब आपस में मिलकर गया है वहीं इस मामले को लेकर जिलाव पाध्यक्ष सतीश अरोडा का आरोप है, कि जब से प्रभारी राजा बर्मा आए हैं, तब से पार्टी के कारिकरता अलग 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 खेमे में बट गये हैं, और भरष्टाचारियों को बढ़ावा मिला है जितने भी टिकट मांगने वाले राजनेतिक लोग हैं, उन सभी के पैसे भी इनके ऊपर निकल रहे हैं, और पिछले दिनों पैसे वापस मांगने को लेकर भी विवाद हुआ है संभल की धर्ती पर तमाम जन प्रतनिदियों का अपमान हुआ है जिलादक्ष के सम्मान पे लिए, उसमें मानी ब्रभारी मंतरी धरम पाल सीमझी आएथे और जिलाद के प्रभारी राजा वर्मा वो है परंतु राजा वर्मा ब grant के पीछे काफी समेसे वविवाद मेशने चल रहे हैं, उनका उद्देश रंकूर को बनाने का नहीं था, व जिलादक्ष का किसी तो संबान करने ने दिया और जो भी महमान आये थे दिली से महमान आये थे बड़ी बड़ी दूर दराज से महमान आये थे उनके साथ अपमान किया उनका दुर्वयवार किया उनके साथ और उनने कुर्सी जनपत का बुरा हाल हो गया है, कार्यकरता छोटे-छोटे ग्रुपों में बढ़ गए है, भरस्टा चारियों को बढ़ावा देने का इन्होंने काम किया है, तमाम जितने भी राजनितिक लोग हैं जिन्होंने टिकेट मागें, उनके पैसे इन पर निकल रहे हैं, और तमाम प इनकों को माला नहीं पहनाने दे रहे थे, और कार्यकरताओं को अपमानित करने का प्रयास कर रहे थे, इससे लोगों में बहुत रोश आ गया, उसके बाद मैंने कहा कि इस तरीके का अपमान करना आपकी कौन सी सब्बता है संभल से अभिनव माथूर की रिपोर्ट यूपी तक